तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, ये जो light है ना, ये foldable fan L E D light है। दोस्तों इसका जो डिज़ाइन है कुछ ऐसा है कि देखने में हूबहू फैन की तरह लगता है। दोस्तों ये जो light है ये ख़राब हो चुका है। दोस्तों अगर आपके पास भी इस तरह का कोई फोल्डेबल एलईडी light है और वह ख़राब हो चुका है तो आप उसको आसानी से घर पर कैसे ठीक कर सकते हैं, इसका बहुत ही आसान तरीका आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। दोस्तों ये जो light है ना, तो इसका जो रिपेयर करने का तरीका होता है वो नॉर्मल एलईडी बल्ब से कुछ अलग होता है, थोड़ा सा अलग होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही हम जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको चेक करके दिखाने वाला हूं कि ये वास्तव में ख़राब है या नहीं। तो मैंने यहाँ पर होल्डर को सप्लाई में लगाया है। तो यहाँ पर चालू वाले बल्ब को मैं आपको जला कर दिखाता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि इस होल्डर में सप्लाई आ रहा है। तो चलिए मैं इसको टेस्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो बल्ब है ना, ये फोल्डेबल एलईडी light है, ये बिल्कुल भी नहीं जल रहा है क्योंकि ये ख़राब हो चुका है। मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ, इस वाले बल्ब को जलाकर आप देख सकते हैं इसमें सप्लाई आ रहा है लेकिन ये नहीं जल रहा है क्योंकि ये ख़राब हो चुका है। तो इसका रिपेयर कैसे करना है, तो सबसे पहले इसका ऊपर का जो कवर है, कैप है, डिफ्यूज़र है, उसको निकालना है। और यहाँ पर निकालने के बाद चार कोने में आपको चार नट देखने को मिल जाता है जिसको आपको निकालना है। और निकालने के बाद इसका ये वाला जो भाग है, ये पार्ट है, ये निकलता है और इसके अंदर इसका ड्राइवर होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये नट को मैंने पहले से निकाल रखा है, आप देख सकते हैं इसके अंदर में एक ड्राइवर है। तो यहाँ तक करने के बाद आपको सर्वप्रथम क्या काम करना है, सर्वप्रथम तो पहले आपको इसका जो ड्राइवर है उसमें वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। दोस्तों क्या होता है कि कई बार ड्राइवर में वोल्टेज नहीं आता, जिस कारण से बल्ब जो light नहीं जलता। तो सबसे पहले तो हम इसका जो अलग अलग जो पार्ट में एलईडी light लगा हुआ है इसको पहले यहाँ से निकाल लेते हैं, ये फंसा हुआ रहता है, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले काम हमें ये करना है कि इसका जो ड्राइवर है इसमें वोल्टेज आ रहा है या कि नहीं आ रहा है, इसको चेक करना है। तो चेक करने से पहले इसको पहले बाहर निकालेंगे। तो यहाँ से जो स्क्रू सिस्टम है इसका बी ट्वेंटी टू में वायर लगा हुआ है, तो स्क्रू सिस्टम तो इसको हम ऊपर उठाएंगे तो ये निकल जाता है। आपके में सोल्डिंग हुआ होगा तो आप सोल्डिंग आयरन की मदद से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसके ड्राइवर को निकाल लिया है। अब ड्राइवर को पहले हम इसमें जो वायर लगा हुआ है, आउटपुट वायर ये वाला, उसको निकालना है। तो निकालने से पहले प्लस माइनस कौन सा कलर का तार है इसको आपको पहचान करके रखना है। तो यहाँ पर ब्राउन वाली वायर प्लस का है और वाइट वाला माइनस का है। तो इस तरह से आपको पहचान करके रखना है क्योंकि आपको बाद में जोड़ना भी पड़ेगा। तो इसमें वायर पहले से लगा हुआ है तो हम इसी वायर में सप्लाई वायर जोड़ लेते हैं। आपके में नहीं लगा हुआ, निकल गया है तो आप सोल्डिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इनपुट में सप्लाई के लिए सप्लाई वायर जोड़ रहे हैं और इसको कुछ इस तरह से फंसा देते हैं ताकि दोनों वायर आपस में शॉर्ट ना हो। तो चलिए इसमें अब हमारे पास जो सीरीज बोर्ड है उसमें सप्लाई देंगे और इसका आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे। तो यहाँ पर आपको मल्टीमीटर लेना है और डीसी रेंज थाउजेंड में आपको सेट करना है। तो यहाँ पर मैंने सप्लाई दे दिया है, अब आपको चेक करके दिखाता हूँ। इनपुट में यहाँ पर शॉर्ट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा सीरीज बोर्ड का bulb जला, ठीक है, यानी कि इसमें सप्लाई आ चुका है। अब यहाँ पर आउटपुट में वोल्टेज चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन हंड्रेड नाइन सिक्स इसमें वोल्टेज आ रहा है, इसमें प्रॉपर प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है, यानी कि ड्राइवर में फॉल्ट नहीं है। तो यहाँ पर यह तसल्ली हो चुका है कि फॉल्ट ड्राइवर में नहीं है, इसका led light में है, कहीं पर हो सकता है। यहाँ पर पांच पार्ट में अलग अलग light लगा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों सारे light है वह सीरीज में लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ से प्लस अगले के माइनस, वहाँ से प्लस अगले के माइनस, इस तरह से सारे जो पांच भाग है ये सभी एक सीरीज में लगा हुआ है। यानी कि इसमें जो एक एक सौ नौ एक सौ छः वोल्टेज आ रहा है उसके थ्रू सभी सारे bulb जलता है, सारे light जलता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक एक करके चेक करेंगे कि कहाँ पर फॉल्ट हो सकता है। तो सबसे पहले तो हम ये वाला जो मेन वाला जो प्लेट है इसमें का led चेक करेंगे। लेकिन दोस्तों हम नॉर्मल led bulb की तरह इसको सप्लाई देकर चिमटी से शॉर्ट करके ठीक नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें सारी बहुत सारी light है। तो इसके लिए आपको एक बैटरी की ज़रूरत पड़ेगा। दोस्तों हमारे पास यहाँ पर नाइन वोल्ट की बैटरी है, लेकिन आप चाहें तो थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की बैटरी या फोर वोल्ट की बैटरी से चेक कर सकते हैं, ठीक है। मेरे पास नाइन वोल्ट की बैटरी है तो मैं इसमें यहाँ पर वायर जोड़ दिया हूँ। तो यहाँ पर सारे led को आपको चेक करना होगा कि कौन सा led ख़राब है, ठीक है। यहाँ पर कोई led ख़राब रहता है तो यहाँ पर हम चेक करेंगे तो यहाँ पर नहीं जल रहा है, तो हम यहाँ पर पॉइंट को चेंज कर देंगे, यानी कि टर्मिनल को चेंज करके चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक साथ दो led जल रहा है, आप देख सकते हैं। शायद आपको ठीक से दिखाई नहीं नहीं दे रहा होगा कि कैमरे में यहाँ पर दो led जल रहा है एक साथ। यहाँ पर भी दो led जल रहा है, आप देख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। यानी कि दोस्तों इसमें का आ, सारे दो led एक एक सेट में है। यहाँ पर दोस्तों ये वाला led देख सकते हैं, जिसको हम चेक कर रहे हैं वह नहीं जल रहा है, लेकिन अगला led जल रहा है, क्योंकि इसमें दो led का सेट बनाया गया है पैरेलल में। तो एक led ये वाला नहीं जल रहा है, ये ख़राब है, ठीक है। अब हम अगला को चेक करेंगे, यहाँ पर दोनों led जल रहा है, आप देख सकते हैं दो led जल रहा है। अब इसमें हम चेक करते हैं, यहाँ पर भी दो led जल रहा है। अब इसमें चेक करते हैं तो यहाँ पर जिसको हम चेक कर रहे हैं ये नहीं जल रहा है, अगला जल रहा है, यानी कि ये नहीं जल रहा है, यानी कि इसमें का प्लेट में दो led ख़राब है। तो दोस्तों इसमें इसमें दो led का एक सेट है जो पैरेलल में जुड़ा हुआ है, और दो दो led का जो सेट है प्रत्येक सेट वह सीरीज में जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर हम जो led ख़राब है उसको हम यहाँ पर तोड़ देंगे, ठीक है, कटर की सहायता से तोड़ देंगे। अब इसके बाद हम बाकी का जो चार पार्ट और है, चार प्लेट और है, इसमें light लगा हुआ है, उसको हम खोलकर चेक करेंगे। तो यहाँ पर हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से ऊपर उठाएंगे तो ये इसका जो कवर है आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसमें भी एक प्लेट लगा हुआ है और टोटल इसमें दस led लगा हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पर भी हम चेक करेंगे, बैटरी के थ्रू। तो हम बारी बारी से सभी को चेक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों नहीं जल रहा है, तो हम यहाँ पर पॉइंट को चेंज करके देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं दो led इसमें भी जल रहा है, एक साथ दो led जल रहा है, यानी कि इसमें भी दो led का सेट है जो पैरेलल में है और दो दो led का सेट जो सीरीज में है। तो यहाँ पर सारे led जल रहा है दोस्तों। हम अब दूसरे वाले में देखते हैं, तो यहाँ पर भी सारे led जल रहा है। अब हम तीसरे वाले प्लेट में देखते हैं चेक करके सभी को, तो यहाँ पर भी सारे led जल रहा है। अब हम दोस्तों चौथी वाले प्लेट है उसमें चेक करेंगे कि इसमें सारे led जल रहे हैं कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो दो led है ये नहीं जल रहा है, तो हम पॉइंट को चेंज करके देख सकते हैं। यहाँ पर हो सकते हैं यहाँ से जल जाए, तो यहाँ पर भी नहीं जल रहा है, यानी कि इसमें के आप देख सकते हैं इसमें पहले से डॉट लग रहा है, डॉट डॉट निशान लगा हुआ है, ये दो led ख़राब है। तो यहाँ पर हम इसको चेक करते हैं, तो दोस्तों इस साइड से नहीं जला, तो यहाँ पर जल रहा है, ठीक है, ये दो led जल रहा है। अब हम इसके बाद यहाँ पर चेक करेंगे तो ये तो ख़राब वाला है, जो दो led एक साथ पैरेलल में जुड़ा हुआ है तो नहीं जलेगा, तो यहाँ पर जल रहा है। तो टोटल दोस्तों इसमें भी दो led ख़राब है, ठीक है, आपने देखा। तो यहाँ पर जो दो led है ना, एक साथ दो led जुड़ा हुआ है पैरेलल करके, और हर एक पैरेलल सीरीज में जुड़ा हुआ है, इस तरह से इसका कनेक्शन हुआ है। तो हम इस दोनों led को भी यहाँ पर तोड़ देंगे। अब इसके बाद हम शॉर्ट करेंगे। अब दोस्तों led bulb को हम शॉर्ट करते हैं तो ज़्यादा दिन नहीं चलता, ये आप जानते हैं ना, लेकिन इसमें दोस्तों कई सारे led लगा हुआ है और कम वाट का है, तो और उसमें वोल्टेज भी एक सौ नौ एक सौ छः आ रहा है, तो हम यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं, चलने के चांस रहेगा। लेकिन अगर आप चाहें तो यहाँ पर led को चेंज भी कर सकते हैं, अगर आप ज़्यादा दिन चलाना चाहते हैं, आपको नहीं शॉर्ट करना है तो। तो यहाँ पर हमने इसे कनेक्शन वायर जोड़ दिया दोस्तों। अब यहाँ पर मैं आपको सप्लाई देकर दिखाने वाला हूँ कि ये जल रहा है कि नहीं जल रहा है। इसमें हम टोटल चार led शॉर्ट किए हैं, तो आप देख सकते हैं हमारा bulb जल रहा है, ठीक है, हमारा light जल रहा है। तो इस तरह से इसका प्रॉब्लम ठीक हो चुका है। दोस्तों मैं आपको एक बार और बताना चाहूँगा कि यहाँ पर आप led चेंज करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आप जानते हैं led शॉर्ट करने से bulb में लोड बढ़ जाता है, लेकिन इसमें वोल्टेज एक सौ नौ ही आ रहा है, एक सौ छः आ रहा है और काफ़ी सारे इसमें light लगा हुआ है, तो इतना खास फर्क नहीं पड़ेगा। आप चाहे तो।